एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो ये एक coming of age movie है अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे man character Adam को देख सकते है Adam अपने स्कूल में था वो अपने फ्रेंड से कहता है कि वो लड़का तुम्हें gay बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते इस तरीके से जिडाने के बाद Adam के फ्रेंड ने उस लड़के को बहुत मारा जब फाइट खदम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic school में पढ़ता है तो वहाँ की sister वहाँ पर आए और इन दोनों को ले कर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए detention में डाल दिया गया था Adam का फ्रेंड उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से ही fight हुई थी Adam भी realize करता है कि उसका है करना बहुत ही गलत था तो उसे हो sorry भी कहता है आज जो fight हुई थी इसमें Adam का teeth तूट चुका है वह घर जाकर इसे glue से चिपका लेता है रात में dinner करते हैं कुछ nude magazines वो पढ़ रहा था वो Catherine को लेकर बहुत ही curious था अपनी school खतम हो जाने के बाद उस पर वो नज़र रखता है अपनी दूर्बिन से उसके घर बर कौन आता है कौन जाता है इसके बारे में उसे पता चलने लग गया एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका mail वो लेकर आया इस mail में उसे President Kennedy का लेटर मिलता है यह हमारी story उस time की है वो जब mail बढ़कर बाहर आ रहा था तो Catherine ने उसे notice किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो Adam ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर trip पर जाना इसके लिए थोड़े से पैसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके पास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ Catherine ने उसे घर में invite किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो Adam ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, गार्डन ये सब मैं मैंनेज कर सकता हूँ Catherine भी Adam को गार्डन का काम देने के लिए मान जाती है Catherine की घर में उसका और President Kennedy का फोटो था Catherine गहती कि वो मेरा फ्रेंड है President Kennedy का फ्रेंड होना है बहुत ही बड़ी बात थी एक बार जब Adam की Mother President से मिली थी तो बहुत ही ज़ादा एक्साइट थी Adam राज में हमेशा Catherine को खिड़की से देखता है उसके फोटो भी लेता है अगली दिन स्कूल में Adam की फ्रेंड फेथ उससे बात करती है उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ म्यूजिक सुनने का था ये बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर सिस्टर आगे Adam के कान कीच कर उसे वहाँ से लेकर जाती है घर आने पर Adam Catherine के पास पहुचता है उसे कहता है कि आपने मुझे गार्डन का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी पेंडिंज देखी ये सब Catherine की पेंडिंज थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे कलर दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेगरा कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहती है तुम्हें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका फॉर्म डेड़ हो जुका है इसका मतलब है ये स्लोली स्लोली मर रहा है वो फिर Adam को अपनी गार्डन दिखाने के लिए ले कर गई एक बहुत ही ब्यूटिफुल गार्डन थी पर Catherine गहती है मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लांड करेगी Adam भी समझ गया कि इस गार्डन की फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam गार्डन में काम करने लगया और थोड़ी देरे बाद Catherine उसके पास आई और वो बहुत ही अच्छे से ट्रेस थी Adam गहता है आप बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो Catherine हसती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर है तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुत ही ज़्यादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुत ज़्यादा अफसेट हो गई थी उसे समझा दिया कि Catherine एक अलग टाइप की लेडी है वो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेक्ली बता रही थी कि Catherine का character अच्छा नहीं है आडम के अदा है कि आप नहीं तो कहा था कि मुझे कुछ पैसे कमाने चाहिए ये बाद आडम के फादर को भी सही लगी वो कहते है तुम काम तो कर सकते हो पर काम हो जाने के बाद डारेक्ली घर पर आना आजरात फिर से आडम केथरिन के घर के सामने नज़र रख रहा था तो उसने देखा कि बहुत बड़ी बड़ी गाड़िया खड़ी हुई थी उसने अपने दूरबीन लगा कर देखी तो प्रेसिडन कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्ट हो गया अगली दिन गाड़न पर काम करते हो उसने कैथरिन से का कि आप जब बोल रही थी कि प्रेसिडन कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उनने आपके घर में देखा कैथरिन गुस्ता आओकर बोल थी इस बारे में तुम भूल जाओ कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए अडम को अपने पैरेंट से पता चला था कि कैथरिन का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है कैथरिन गयती कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था कैथरिन अडम को अपने बेटे का दरा समझती है कि अडम को अच्छा नहीं लगता दोनों की बातों से में बता चलता है कि कैथरिन और उसका हस्बन इन दोनों में फाइट है थोड़ी देर में जब कैथरिन गयर से बाहर गई तो अडम उसका पीछा करता है कैथरिन आज लूशियन से मिलने के लिए गई थी लूशियन एक्च्वल में कैथरिन के एजेंसी के लिए काम करता था इनके एजेंसी इंफ्लूइंशल लोगों को जैसे प्रेजिडन बहुत बड़े बिजनेसमैन इन लोगों को लड़के सप्लाइ करने का काम करती है लूशियन कैथरिन को वो प्रेजिडन कैनेडी को कुछ बताने के लिए कह रहा था, वो एक political बात को लेकर, प्रेजिडन को कुछ समझाना चाहते थे, पर Catherine की उससे उस तरीके से बात नहीं होती है, Catherine कहती है, कि वो मेरा कुछ भी सुनने रहा, उस राज जब वो प्रेजिडन से मिली थी, वो लास्ट टाइम था, आज शाम फेट ने एडम को अपने घर बर बुलाया था, उसके घर पर जाता है, ये म्यूजिक सुनते हैं, और फिर किस करने लग गे, किस करते करते एडम का दाथ निकला है, उन्हें लगता है कि इसके बारे में उसे पहले बताना चाहिए था, वो गैथरिन के घर पर काम कर रहा है, टूत के बारे में नहीं बताया, इन सब बातों से मदर बहुत ही अपसेट थी, आडम भी अपसेट होकर कैथरिन के घर के बाहर खुम रहा था, उसने अंदर देखा कि पार्टी चल रही है, वो खिड़की से देखने लग गया, तबी कैथरिन का हस्बंड जिसका नाम है ग्राहम यह उसे पकड़ लेता है, उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है, मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हो, ग्राहम नहीं कैथरिन को प्रेजिडन के साथ इंटिमेट होने के लिए कहा था, कैथरिन गहती कि हमने जोबी किया, इसके बारे में सब लोग को बता है, और सब लोग हम पर रहसते हैं, ग्राहम को भी बुरा लगा और वहाँ से चला जाता है, अगली दिन एडाम ने ग्राहम पर भी नज़र रखी, ग्राहम इस बार लुशेन से मिल रहा था, ये दोनों डिसकस कर रहे थे कि कैथरिन का क्या क्या जाए, ग्राहम लुशेन से खहता है कि कैथरिन के पास एक डायरी है, उसके साथ जो भी होता है, इस सब के बार में उसमें लिखती रहती है, ये डायरी होना एक बहुत ही बड़ा रेस्ट था, पर एक कैथरिन के लिएक सेफटी है, अगर उसकी एजनसी ने उसे हट करने की कोशिश की, तो सारी चीजों एक्सपोस कर सकती है, इस डायरी के बार में सुनने के बाद, कैथरिन जब घर पर नहीं थी, तो एड़म उसके घर में आ जाता है, डायरी को ढून लेता है, अजानक से कैथरिन भी किसी और के साथ वहाबर पहुँच गई थी, एड़म क्लोजेट में चुप गया, और उन दोनों को इंटिमेट होता देख रहा था, उस आदमी के जाने के बाद, कैथरिन ने कहा कि मुझे बताए कि तुम यही हो, तुम्हारा बैक बहार ही पड़ा था, एड़म उसे सौरी कहता है, पर कैथरिन ने कहा, तुम सिर्फ क्यूरियस थे, वो उसे वॉन करती है, कि फिर से यह सब होना नहीं चाहिए, आजराद एड़म और उसके सब फ्रेंड्स की पार्टी थी, इसमें वो एक गेम केलते, जिसमें एड़म और फेट को, तोनों को एक मिनिट के लिए क्लॉजिट में जाना पड़ता है, एड़म ने फेट से कहा, कि मैंने अपना टूथ फिक्स करवा लिए, इसके बाद वो किस करने लग गया, जिस तरीके से एड़म ने कैथरीन को इंटिमेट होता देखा था, उसी तरीके से वो फेट के साथ भी इंटिमेट होना चाता था, पर इस बाद से फेच ज़रा uncomfortable हो गई वो उस पर गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है Adam जब घर पर आया तो Catherine की घर से बहुत ही loud music चल रहा था उसे देखने के लिए पहुच जाता है वो बाहरी बारिश में भीक रही थी वो Adam को देखकर उसके साथ घर में आती है वो ड्रिंग ले रही थी तो उसने Adam को भी ड्रिंग ओफर किया इसके बाद वो Adam के साथ पेंट करने लग गई Adam ने Catherine को किस करने का ट्राइ किया पर Catherine उसे रोक ले दिया इसके बाद इस दोनों पेंट से ही खेलने लग गई बहुत जादा गुस्सा हो जाती है वो रात में Catherine के पास था ये बात पता चलने के बाद वो फादर से कहती है कि अभी के भी उसके पास जा उसे कहो कि Adam से कोई भी रिलेशन्शिप ना रखे आडम को कोई भी काम करने की ज़रुद नहीं है फादर जब Catherine के पास पोचे तो Lucian वहाँ पर आया हुआ था Lucian उसे बात करता है तो फादर के बारे में Lucian को सब चीज़े पता थी याद तक कि उनका डांसपर भी होने वाला है इसके बारे में वो बोल लेता है ये सब बात सुनकर फादर बहुत ज़्यादा डर गए थे उन्होंने Catherine से कहा कि प्लीज आडम को कोई भी काम मत देना Catherine भी इस बात के लिए मान जाती है घर पर आने पर फादर बे अडम पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए थे वो कहते हैं Catherine से कोई भी रिलेशनशिप अब तुमें नहीं रखनी है तुम स्कूल जाओगे और सिधा घर पर आओगे आज Lucian Catherine को समझा रहा था ये तुम President को समझाने की कोशिश करो कुछ ना कुछ तो चीज़े बदलनी चाहिए वरना President को ये बदलना पड़ेगा Catherine समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गडबर होने वाली है उसने President को कॉल करकर वान करने की कोशिश की पर उसे पूरी तरीके से वो इग्नोर कर रहे थे दाथ में वाइट हॉस पर भी जाकर आती है वहाँ के गार्ड से उसने बुचा अगर President को कोई गोली माय रहा हो क्या तुम उसके सामने आ जाओगे गार्ड कहता है मैं मेरी duty honestly करूँगा इसके बाद मुवी में President Kennedy का assassination हो जाता है एडम को जब यह बात पता चली तो Catherine के पास आया वो बहुत डिस्टरब्ट थी रो रही थी एडम उसे सहार देता है Catherine कहती है इसमें मेरी गलती नहीं थी मैंने उसे वोन करने की बहुत कुशिश की थी मोगे का फायदा उठा कर Adam Catherine के साथ intimate होना चाहता था पर Catherine गुसा आओकर उसे वहाँ से निकाल देती है Catherine को बदा चला कि उसकी notebook कायव है यह उसके लिए बहुत important थी वो Adam के घर पर आई पर mother उसे बात करती है Adam उसे मिलने नहीं देती है Catherine ने कहा कि Adam के बास मेरी एक चीज है प्लीज उसे वापस करने के लिए कहिए गर पर Catherine से मिलने के लिए उसका आजबन Graham आय हुआ था उसे कहता है प्लीज notebook वापस कर दो इससे तुम बहुत ही safe रहोगी Catherine कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की थी तुम बहुत ही अलग person थे अब तुम क्या बन चुके हो Graham कहता है कि resident की date तो होने ही वाली थी वो किसी का भी सुनता नहीं था इसमें किसी की भी गलती नहीं है वो Catherine से sorry कहता है उसने कहा हमारे बेटे की date के बाद मैं सिर्फ तुमें ही दोशी मान रहा था वो एक accident था जिसमें Catherine दोशी नहीं थी Graham ने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो वो फिर से उसके साथ नई जिंदगी स्टार्ट करना चाहता है कहता है हम इन सब से दूर एक अलग country में चले जाएंगे Catherine भी इस बात के लिए मान की शाम में उलूशन से मिलने के लिए जाती है उससे कहती है तुम्हें नोटबूक में नहीं देने वाली वो नोटबूक मेरे एक safety है अगर मुझे किसी ने भी हाम करने की कोशिश की तो सारी चीजे मैं expose कर सकती हूँ लूशन कहता है कि मैं उस नोटबूक को ढूंड लूँगा मुझे बता है कि तुमने उसे छुपाई हुई है किसी ऐसे आदमी के पास जिस पर मैं शक भी नहीं करूँगा लूशन को पता था कि डायरी एडम के बास है Catherine इस बात से बहुत ही डर गी लूशन के पास आती है और कहती है प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो अब मैं यहां से चली जाने वाली हूँ लूशन कहता है कि तुम क्यों जा रही हो वो गहती है कि लाइफ में परपस जुणने के लिए मेरा बेटा, मेरा आर्ट यह सब चीज़े मेरी लाइफ को मीनिंग दे देते जैसे आप बड़े होते जाते हो तो यह चीज़े आप लूश करते हो यह हमेशे आपको ढूंटी रहनी चाहिए कुछ न्यू चीज़े ट्राइ करना चाहिए यह एडम के लिए एक लाइफ लेसन था अगली दिन स्कूल से जब एडम जल्दी घर पर आता है तो उसका कमरा देहसनेस पड़ा हुआ था लूशन घर पर आकर कैथरीन की डायरी लेकर गया था एडम कैथरीन की घर पर बहुचा तो वहाँ लूशन है उसने उस डायरी को जला दिया लूशन एडम से कहता है कैथरीन ज़रा डिस्टरब थी उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए और लास्टली वो ज़रा कन्फियूस्ट हो कही थी जो तुमने पढ़ा और देखा इसके बारे में किसी को भी मत बताना अडम पुछता है कि कैथरीन का है लूशन ने का कि आज तो तुम मिलने वाले थे अडम उसी जगह बर कैथरीन से मिलने के लिए पहुचा पर कैथरीन की नीचे गिर कर डेथ हो चुकी थी कैथरीन की हस्बन को इसके बारे में पता चलने के बाद उसे भी बहुत पुरा लगता है पर लुशन के खिलाब वो कुछ कर भी नहीं सकता Catherine की date के बाद Adam बहुत अपसेट था स्कूल में अपनी friends के साथ उसकी बंती नहीं थी क्योंकि friends के बीच में उसने fight लगाई थी उसके friends मिलकर उसे बहुत मारते हैं उसने जो भी किया इसका उसे बहुत regret होता है गर पर आने के बाद उसे Catherine से एक courier मिला उसने मरने से पहले Adam के नाम पर एक courier कर दिया था इसमें painting के अलग-अलग parts थे इस parts को जोडने के बाद Adam की picture बनी Catherine के date के बाद Adam को somewhat एक closure मिल जाता है इस experience से हो सिखेगा और आगे बढ़ेगा इसे के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे like कर दिजेगा ये बहुत सारे movies लेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दिजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमों के साथ तो दिले धाइग्यो और आप अपने आपका खैल रखे